प्रक्रण त्रोन कर्म गुण दोश अने स्वभाव स्वभाविक प्रक्रुती अने गुण दोश व्यक्तिये व्यक्तिये अलग होई छे परंतु साधके पोतानी आध्यत्मिक प्रगती माटे पोताना गुण दोश प्रत्य सभानता केळववी अनिवार्य छे पोताना गुण दोश ओडखावा ए साधकनी साचा पथ पर गती सुच्वे छे अने पोताना दोशोंनी ओलक थवी एज प्रभुनी महद कुरुपा छे प्रभु प्राप्ती करवा निकलेला साधक मां कोई पन जातनी खामी कचाश अवरोधक बने छे इटले साधके पोताना गुण दोश ओलखी तेने दूर करवा हम्मेशा प्रयत नशील रहवूं अने जे कईपन कर्म भुगववाना हौई तेने हिम्मत भेर भुगवी आगल ने आगल प्रगती साधता रहवूं जोईए मुद्दा नमबर एक महराज तथा तेमना अनादी मुक्तने जीवोना बीजा नाना मोटा अमुक प्रकृती दोशो होई तेनो अनगमो एटलो बधो नथी होतो जेटलो अनगमो अहंकारी मनुष्य परत्वे होई छे बीजा दोशो तो प्रभु कृपा करीने टाली नाखे परन्तु अहंकारी तो पोतानु तथा पारकानु बधानु अहित करे कारण के ते पोतानी अहंकार व्रुत्ती थी प्रभुनो अने मुक्तनो अवगुण ले अने तैमनी साथे द्रोहनी आठी बांधे ते माटे प्रभु अने मुक्तने अहंकारी मनुष्य न गमे प्रभु अने मुक्तनी पोते निंदा करे अथवा कोई निंदा करतो होई तेने पोतानी प्रतिष्ठाने हानी थवाना भैथी सांभणी रहे अने एवीरीते तेमा पोतानी मुक सम्मती छे एम जणावे एवा निर्बल तथा महोबतिया मनुष्य प्रभुने नगमे जेने प्रभुना सम घाधा होई अथवा प्रभु अने मुक्त पासे आग्नय वचन पाढ़वानी प्रतिग्न्या लिधी होई अने ए प्रमाने न वर्ते तो एवा मनुष्यो न गमे पोतानी कईक भुल होई अथवा दोश होई ते पोताना स्वार्थने बचाव खातर के पोतानी आबरु जड़वाई रहे ते माटे मुक्त उपर ढोली दे एवा मनुष्यो न गमे मुक्ते जे आग्नया तथा सुचनो आप्या होई तेनी विरुध पोताना ठराव प्रमाने वर्ते अने मुक्तनो विश्वास घात करे एवी व्यक्ती न गमे पोतानो कोईक स्वार्थ सिद्ध करवा मुक्तना वचनोंने अतिशयोक्ति थी के अलपोक्ति थी तोड़ी मरोडी ने बीजा आगल रजु करे ते न गमे मान, मोटप, किर्ती अने माईक सुख मले एवा स्वार्थ सहित सेवा करे ते न गमे मुक्त पासे पोताना ठराव राखीने, पोतानो धारियूं करावे, ते न गमे जेने उपर्योक्त दोशो माथी कोई पण खामी होई, तो तेने महराजनों तथा मुक्तनों यथार्थ महिमाज नथी समझानूं माटे जेने पात्र थवूं होई, तेने ते खामियों प्रयत्न पूर्वक दूर करवी साक्षात कार न थाये तिया सुधी, अंतह करणनों शुध्धी करण अने अशुध्धी करण चाल्या करे कारण के अनंत जन्मोना समस्कारो भूसाता समय जाए जेम बहुपाका रंगनों डाग पड़यो होई, तो वधारे महनत थी निकले तेम अती परिश्रमें अने मुक्तनी कृपाथी, काले करीने स्वभाव अने संसकारनों नाश थाय अने अंतह करण शुध्ध थाय श्री जी महराजे कहूं छे तैम, साचो थाई सत पुरुष्णा संगे, दोशो काढवा मंडे तो एज जन में कसर मात्र टड़ी जाए मुद्धा नंबर त्राण दुख, आपत्तियो, मुष्केलियो, विविद संजोगो, संगर्षो, अंतह शत्रूओ आ बधुँज चैतन्यानी प्रगती माटे, निर्मान थायलूं छे आ बधुँज सहन करी, तैनो हिम्मत पूर्वक सामनों करवाथी आध्यत्मिक चेतनानी उर्ध्व गती थाय छे जैम जमीनमा वावेलूं नानू बीज, जमीनना सखत पोपड़ाने तोड़ी, अंकुरित थाय तैम संगर्ष द्वारा, आंतरिक उर्जा प्रबल बनवाथी, आध्यत्मिक चेतनानों विकास थाय छे मुद्दा नंबर चार दुख अने आपत्ती आवे, त्यारे तैने सहन करी, सहर्ष भोगवी लेवाथी, पूर्व जन्मना करमोनू प्रायश्चित थाय जाय तेथी चैतन्य शुद्ध थाय माटे दुख के आपत्ती आवे, त्यारे भय पामी गभराय जवू नहीं परन्तु धैरे राखी, निर्भय थै तैनों सामनों करवो एम करवाथी एवा समय सहन शक्ती वृद्धी पामे, करमोनों क्षय थाय अने आपत्ती माथी उगरवानों मार्ग पन मली रहे मुद्धा नंबर पांच महराज तथा मोटा मुक्त पासे, पोताना ठराव मुकी देवा अने तैमनी पासे, पोतानू धार्यूं करावा माटे, वारे वारे कहवू नहीं के प्रार्थना करया न करवी, मौन भाशा वापरवी बहु बोल-बोल करवानी टेव छोडवी निश्कामना बे अर्थ छे एक, इंद्रीय सैयम अने बीजो अर्थ छे, इच्छाए रहित काम एटले इच्छा कोई पन प्रकार्नी इच्छानो त्याग करवू अने सकाम न थवू निश्काम ने निर्विकल्प थता शिखवू साधके आवी सूक्ष्मवातो शिखवी तो महराज अने मोटा मुक्तनी प्रसनता उतरे मुद्दा नंबर छो खुशामत खुदाने पन प्यारी छे एक एहवतनो अर्थ एम छे के प्रभूना जे दिव्य कल्यान कारी गुण छे ते कोई भक्त पोताना जीवनमा उतारे अने नही स्वार्थ पने प्रभूनी स्तुती करे तो प्रभू तेना उपर अति प्रसन थाई छे पन ते भक्त प्रभूना गुणो पोताना जीवनमा उतारतो न होई अने पोताना स्वार्थनी पूर्ती माटे परमात मानी स्थुती करया करे तो प्रभु ए कई स्विकारता न थी अने तैनी उपर प्रसन पन्थता न थी मुद्दा नंबर साथ बहु वाचाल होवू ए सारी टेव न थी आखो वखत वातो करवा पाछळ समय वेड़फी न नाखवो जयारे कईक वाद करवी होई त्यारे स्पष्ट पने शब्दोंने तोड़ी तोड़ी ने बोलवा विचार्या वगर शब्दोंने फैंकी देवा थी ते कोईने हितकारी बनता न थी अने आपनी शक्ती वेड़फाई छे तेथी जयारे पन कईक बोलवू होई त्यारे प्रभुनी स्मृतीना अनुसंधान साथे बोलवू तेथी शब्दों मा बढ अने शक्ती आवे ए सामर्थे भरेला शब्दों अनेकने हितकारी उपकारक अने समास करता बने छे मुद्दा नंबर आट अखंड महराजनू अनुसंधान राखवानों अभ्यास करया करवो दरेक क्रियामा श्रीजी महराजनू जी करता पणू मानवूं के महराज मारा द्वारा बधी क्रिया करे छे M करता करता स्थिती थाए त्यारे सुख आवे ते अंतरमा अंदर समाववूं पण वारे वारे M बोल्या न करवूं जी मारा द्वारा तो महराज करता छे दरेक क्रिया तेओ करे छे M बीजा आगण बोल बोल न करवूं नहीं तो अहंकार वधे तो स्थिती न थाए अने स्थिती थाई होई तो पड़ी जवाई माटे सतत जागरुत रहवूं मुद्धा नमबर नव बहुधा जीवों ने पोतानू मान घणू होई छे एवा जीवों मा कदाच, सेवाभाव, पवित्रता वगेरे गुणों होई तो पण जो मिथ्या भिमान तथा विद्वान के धनिक होवानों गर्व होई तो तैनों विश्वास न करवो एवा गर्विष्ठ व्यक्ति ने मान मोटप आपिये अने तैना स्वभाव उपर टकोर करया वगर तैने साचव्या करिये त्या सुधी वांधो न आवे परन्तु जरापन तैनू मान भंग थवानों प्रसंग उपस्थित थाई के तरतज ते द्रोह करवा मंडी पड़े अने पोतानू तथा बीजानू अहित करे जो मुक्त एवा गर्विष्ठ व्यक्ति ना मानने तोड़े तो तैमनी साथे पण द्रोहनी तथा वेरनी आटी बांधे माटे एवी व्यक्ति थी दूर रहवूं तैमनों बहु जाजो प्रसंग न राखवो तैमने मान प्रशंसाथी बहु प्रोत्साहित पण न करवा ए एना जीव माटे हितावह छे श्री हरी तो गर्व गंजन छे तैमने तो पोताना मुक्तो अती वहला होई एवा मुक्तो नो कोई गर्विष्ठ व्यक्ति दुरुह करे तो प्रभु गमे ते रीते करीने तैना गर्वने तोडे छे ज्या सुधी एवा जीवोनों गर्व पोशाई त्या सुधी तैनी बुद्धी ब्रश्ट थया करे तेथी ते अनेकने हानी कारक बने ते माटे एवा देहा भिमानी जीवोना अती निकटना संपर्ख मां साधके न आववुँँ कारण के साधना मां ते विक्षेप रूप बने छे मुद्धा नंबर दस भगवान ना गुणों पोता नामा आवे तेनु मान न राखवुँँ अने मोटाई न इच्छवी दास पणू राखवुँँ अने सर्वे गुणों महराज नाचे एम मानवुँँ नहीं तो कोईने आशिर्वाद आप्या होई ते सत्य थाई तो अंदर अंतरमा आनंद थवा लागे तेथी पोतानों अहंकार पोशाई माटे समझन केडव्वी अहंकार घणों सूक्ष्म होई अधुरी स्थितीमा पतन करावी दे माटे सर्वेने एम कहवूंजे आपने बधा एक महराज नाज दास छिए बधा ए सुखना सर्खा भागिदार छिए अने ते एकज मुर्तीना सानिध्यमा छिए कोई नानों मोटो नथी बधाज भगवाननी सभाना सर्खा अधिकारी छिए तेम उपदेश करवो अने पोते पन ए समझन द्रड करवी मुद्धा नंबर अग्यार विकारो दोशो अंतरशत्रुओ वगेरेनु वास्तविक्रिते कोई अस्तित्व न थी परंतु तेतो मननी पोतानी उभी करेली भ्रम्नाओ कॉम्पलेक्सिस ग्रंथियो मात्र छे प्रभुना दिव्य कल्यान कारी गुणोंनो अभाव ए जिदोश ग्ण्याननों अभाव ए अग्ण्यान प्रकाशनों अभाव ए अंधकार खरे खर्तो अंधकारनू अस्तित्वज न थी ए अंधकार कोई एनरजी शक्ती न थी परन्तु प्रकाश, एनर्जी, शक्ती छे ज्यारे तेनो अभाव होई, त्यारे अंधकार गणाई आवी रीते आ बधे रिलेटिव टंस सापेक्ष बाबत छे सुखनो अभाव ए दुख, सत्यनो अभाव ए असत्य वगेरे माटे प्रभूना कल्यान कारी गुण एक पछी एक शिखवा अने तेने अती द्रढ करवा एटले दोश, आवरणों, स्वभाव, आपो आप जता रहे जम के बधा प्रत्य प्रेम, करूना ने आदरभाव उद्भवे एटले, वैर, द्वेश, ने तिरसकार नो भाव दूर थाई संप आवे एटले, कुसंप दूर थाई सतसंग विक्से, एटले कुसंग जाई सत्यनो गुण विक्से, तो असत्य जाई अहिंसानो गुण आवे, तो हिंसानो भाव दूर थाई एम, ज्यारे प्रभूना बधा कल्यान कारी दिव्य गुणो आवे एटले, मुमुक्षु साधक पोताने अतिशय प्रकाशवान निर्मल ने निर्गुण अनुभवे पछी तेने पोतानेज खबर पड़े छे, के हुँ, हवे प्रभूनु स्वरूप पधरावी शकाई एवो पात्र थायो छूं एवो शुद्ध पात्र थाई, त्यारे प्रभूनी अने अनादी मुक्तनी कृपाथी साक्षातकार थाई पण ते विनातो, ध्यान, भजन, धून, कथा, वार्ता, माडा, पूजा, वगेरे साधनो, मिकेनिकल यांत्रिक रीते करया करे तो कोई दिवस साक्षातकार न थाई ज्यासुधी अंतह करण मा पोते जे मुर्ती सिध्ध करी होय ते देखाई त्या सुधी सिध्ध दशा न आवे एतो कल्पनामा मुर्तीना दर्शन कहवाई पण एम करता ज्यारे पूर्ण पात्र थाई अने प्रभु जीवा छे तेवा स्वरुपनो आत्मामा साक्षातकार थाई त्यारे मुक्त थाई अने सुखनो अनुभव थाई माटे प्रभुना स्वरुपना ध्याननी साथे साथे जान पणा रुपी दर्वाजे उभा रही प्रभुना गुण शीखे एटले बधा दोश जता रहे निर्मानी पणू ग्रहन करे तो मान जीताई सत्यनू पालन आचरण करे तो असत्य जीताई निशकाम व्रत पाले तो काम जीताई तैम, लोब, मोह, स्वार्थ, दंभ, कपट वगेरे बधा दोशोंनू समझवूं माटे, मोटा मुक्तनों, जोग, समागम, सेवा करीने प्रभुना गुण शिखवा तो पात्र थवाए पन, कोई खाली हाथ जोडीने यांत्रिक रीते ध्यानज करया करे तो दोशों जाए नहीं, ने साक्षात कारपण थाए नहीं मुद्धा नंबर बार प्रभु ज्यारे कसोटी रूपे दुख प्रेरे के मुश्केलियों आपे त्यारे साधके एम समझवूं के ते प्रभु द्वारा प्रेरित होई आपना संपूर्ण पणे हितमाज छे पण प्रभु आवी कसोटी शुकाम करता हशे आटली वधी हैरानगती शामाटे वगेरे संकल्पो अस्थाने छे मुक्त अने प्रभुए ज्यारे कोईनी चिन्ता लई लिधी होई त्यारे तेने माटे चिन्ता करवी व्यर्थ छे कारण के प्रभुना ने मुक्त ना ध्यानमा बधु होयज कया जिवनू शैमा अने केविरीते हित करवूं तैनी तेओने संपूर्ण पणे खबर होय छे माटे, निर्भय, निर्विकल्प ने निश्चिन्त रहवूं दुख ने मुश्केलियों नो, प्रभुनू ने मुक्त नो बढ़ राखीने सामनो करवू एज साची समजण छे मुद्धा नंबर तेर कोई मुमुक्षू मोटा पुरुष्णी सेवामा रहतो होय तैने ज्यारे कोई काम सौपवामा आवे अने तैने कहुँ होय के ते काम करीने तुँ आ समये आटला वागे आवजे त्यारे ए काम जो वहलू पूरुँ थई जाए तो मोटा पुरुष्पासे आग्निया वगर वहला दोडी न जवू अम्था अम्था आटा फेरा पन न करवा एवी चंचल प्रकृती टालवी जो ते काम पूरुँ थई गयू होय तो बीजू कईक विचारवूं अथवा अंतर वृत्तिये महराजनू ध्यान करवूं चिन्तन मनन करवूं पन अम्थो समय व्यर्थवा तो तथा आटा फेरा मा बगाडवो नहीं ते उपर गुरुदेवे गांधी जी अने विनोबाजी नी वाद करी के विनोबाजी गांधी जी पासे सेवा करवा रहा त्यारे पहला तो गांधी जी ये तैमने पशुपालननी सेवा सोंपी ते तैमने कंटाले अवगर निष्ठा पूर्वक घणों समय करी जरे गांधी जी बीजाने इवु कारे सौपता तो तेवों कंटाली ने भागी जता कारण के तैमने चंचल प्रकृती हती अने गांधी जीनी महानता पण तैमने बराबर नहती जानी विनोबाजी निश्ठावान हता तेम ने गांधी जी कईक कार्य सोंपे अने कहे के ते कार्य अमुक समय सुधी मा पूरूं करीने मारी पासे आउजो तेरे विनोबाजी ये जो ते कार्य वहलूं पतावियू होई तो पण तेओ गांधी जी पासे तेम ने खलेल पहुँचाडवा दोड़ी जता नहीं परन्तु कह्यू होई एटला वागेज जता तेमने रेटियों कातवानू काम सोंपेलूं ते कांतता कांतता तेमने गीताना शलोको मोढे करवानों अभ्यास करी तेनी उपर गहन चिंतन करियूं अने तेना चिंतन थी गीताना रहस्योंनों उकेल पण तेमने मलवा माण्यों परन्तु रेटियों कातवानू छोड़ी दै तेवों लखवा न माण्या अने चिंतन करी आखी गीता तथा तेना रहस्यों मगजमा संघरी राख्या गांधी जीए एक वार पुछियूं के रेंटियों ज कातों छो के कई बीजूपन करो छो पछी विनोबा जीए पोते करेला गीता उपरना संचोधन विशे वात करी त्यारे गांधी जीए तैम ने रेंटियों कातवानी सेवानू कार्य बंध करावी ते बधूं लखी नाखवा जणावियूं आमने तो मगजमा तैयार जहतूं तेथी सुन्दर रिते लखी नाखियूं जे अत्यारे अनेकने उप्योगी थाई छे एम मोटा पुरुष्णा वचन मारही सद प्रवरुत्ती करतां करतां दोशोर, स्वभाव, प्रकृती वगेरे जीताई छे अने अंतर व्रुत्ती तथा चिन्तन वगेरे करवाथी सांक्षात कार्ने मार्गे प्रगती पन सधाई छे मुद्धा नंबर चवुद आपणा मा जे कई सारा गुणों होई, सारी कार्य शक्ती होई, सारा विचारों उद्भवे, के सारूं कार्य थाई ते बधु महराज तथा मुक्तने आभारी छे एम मन मा द्रडता करवाथी, अहंकार ओग्णी जाई छे भगवान नों साक्षात कार्थया पछी, सुखमा रहा होई त्यारे बधी खबर पड़े छे के प्रभुज बधुं कार्य करे छे मारा द्वारा प्रभुज बधुं कार्य करता हता अने मनेतो केवळ निमित बनावेलो एवुं पूर्वनी स्मृती करावी ने देखाडे छे मुद्दा नंबर पंदर प्रतिष्ठा, प्रसिद्धी, अने सत्ता वगिरे मानसने मले तो तैनों मद आवी जाई छे मदन सिहनी जेम पन विचारक साधके तैना थी दूर रहवुं पूर्व जन्मों मा एवी घणी प्रतिष्ठा, प्रसिद्धी आपने मिलवी चुक्या होई ये छिए ते जो प्रभु समाधी द्वारा देखाडे, तो खबर पड़े माटे, एवा ख्षणिक प्रलोभनों ने मोहने वश थया वगर तैनो राग काढवा प्रयत्न करवो जोई ये मुद्धा नंबर सोड आलोक माँ अनन्त विधस्वभावो धरावता जीवो होई छे तैमना कुस्वभाव जोई, तैनी उपर नाराजगी थाई तो पन दयाभाव राखवो समर्थ थका जहरणा करवी अमुक अवगोणिया जीवो ने तैना हित माटे प्रभु शिक्षापन करे जे थी ते शुद्ध थाई अने अवगोण लेवानो कुस्वभाव घसाई भगवानना मुक्तनी सेवा करवाथी पाप कर्मो घसाई छे ने साथे साथे अयोग्य स्वभाव पन घसाई छे ज्यारे मुक्तनों द्रोह कर्यानों खरा भावती पस्तावो थाई त्यारे चैतन्य शुद्ध धाई छे मुद्धा नंबर सत्तर मुक्तना आशिर्वाद मल्या होई तो क्यारेक केटलाक कर्मों माफ्थ है जाई ने क्यारेक प्रभु जीवोंना अमुक कर्मोंनू फड हपते हपते पनभुगवावे जैम के कोईकने कैंसर जेवी गंभिर बीमारी थवानी होई तो तैने बीजी नानी नानी बीमारी द्वारा कर्म फड भुगवावे एम शोलीनू दुख कांटे काढ़े ज्यारे अमुक कर्मोंनू फड तात कालिक पन भुगवावे जैम के अकस्मात रदै हुमलो जेवी घटनाओ मा शरीर नो नाश्थवो जीवने देह मुक्या पछी प्रारब्ध कर्मोंना समस्कारो कारण शरीर मा रहेल अव्यक्त रागो वासनाओ इच्छाओ वगेरे चैतन्यनी साथे आवरण रूपे जाए छे जेथी चैतन्यने जन्म मरण रूप संसरुती वलगे छे कर्मोनी गती अती सुक्ष मछे कोईने दुख थतु होई अने ते तेना प्रारब्ध कर्मों भुगवतो होई अथवा प्रभु तेने तेना कर्मोंनु फळ शिक्षा रूपे आपता होई ते जोईने जो राजी थवाई आनंद अने संतोषनी लागनी अनुभवाई के के वो दुखी थाए छे ते एज लागनों छे तो एवा संकल्पोंनु पण सुक्ष्म कर्म लागे एवा संकल्प कर्नारने एनु फळ पण भोगववूं पडे उदाहरन रूपे ज्यारे द्रवपदीनु भर सभामा अपमान थतू हतूं त्यारे सौथी वडिल भिश्म पितामह पोताना पउत्रोंनु दुश्कृत्य जोवा छतापण मौन रह्या अने विरोध प्रदर्शित करतो एक शब्द पण बोल्या नहीं ते तैनी मुक सम्मती गणाए ए पापमा ते ओपण मुक रूपे सहभागी थाया ते थी तेनू बाण शय्या रूप फळ अन्त वखते तैमने भोगववूं पडेलूं माटे क्रियमान कर्मों करवामा उन्डा विवेक अने जागरुतीनी आवशक्ता छे मुद्दा नंबर ओगनिस अमुक जीवो थी पूर्व जन में घणा पाप कर्मों थई गया होवा थी तेना बढ़वान कू संसकारों चित्तमा रहेला होई तेथी तेने आ जन में पण ते संसकारों पीडे छे जैने लीधे ते फरी पाछो पाप मां प्रवरुत थाई पूर्वे करेला पापों नी विस्मृती थई गयली होवा थी नवा पापाचार मां तेने भय नथी लागतो एम पाप पोणिय कर्मोनी परंपरा चाल्याज करे बधा जीवोनू आमज थया करे छे पछी मोक्ष कई रिते थाई तो पन प्रभुत था तेमना समर्थ अनादी मुक्तो जीवो उपर कृपा करीने तेमना कर्मोनों क्षय करीने जन्मो उचा करीने कल्याण करे छे पात्र एवा मुमुक्षू जीवोनों छेल्लो जन्म करी आत्यंतिक मोक्ष ने पन पमाडे छे साधके क्रोधादिक दोश जीतवा अंगे बुद्ध ना भिक्षुक नू द्रश्टांत आपता गुरुवर्य मुक्त राजे वात करीके भगवान बुद्ध ने तैमनों शिष्य आनंद विचरण करतां करतां एक गाम मां रोकाएला ते गामना मनुष्यो अती द्वेशी हता ते ओ बुद्ध ने आनंद उपर कादव, कीचड, पत्थरों वगेरे फैंकी खुबज परिशान करता आ दुख सहन न थवाथी आनंदे कहिँ भगवान आ गामना लोको हलकी मनो वृत्ती ना छे माटे चालो बिजे गाम जईए बुद्धे कहिँ आनंद बधे सरखाज लोको होई आपने दुख सहन करतां शिखवूं जोईए इश्वरे आपनने तप करवानी अनेरी तक आपी छे एम मानी तैनों सहर्ष स्विकार करी लेवो जोईए बुद्धनी आ वात न मानी आनंदे बीजे गाम जवानी हट करी एटले अंते बनने बीजे गाम गया बीजा गामना लोको तो पहला गामना लोको करता पन वधु परिशान करवा लागया पछी ते गामनों पन त्याग करी त्रीजे गाम गया त्या पन एविज उपाधी थै एटले आनंदे कहिऊं भगवान आ गामों करता आपने जे पहलू गाम छोड़िऊं ते वधु सारू हतों चालो पाछा त्या जईए बुद्धे हसी ने कहिऊं हुँ तो पहले थी जि कहतो हतो पन तने मारी वात मनाती न हती इश्वर आपनने ज्यां राखे त्या आनंद थी रह्मू जोईए एज साचा भिक्षूनू करतव्य छे भगवान बुद्धनी वात शिश्य आनंदे स्विकारी अने तपनी भवनाथी बधी जग्याए तटस्थ पणे रहवा लाग्या एम प्रभुए आपना माटे निर्मान करेली कोईपन परिस्थितीनों सहर्ष स्विकार करी आनंद थी प्रभुनू भजन करवाथी काम क्रोधादिक दोशों उपर विजय मेलवी शकाय छे मुद्धा नंबर एकविस श्रीजी महराजे एक साधुने बीजा साधु तथा मोटा हरी भक्तोना अंगनी वात लखी लाववानू कहिँ के जाओ बधाना अंग स्वभाव प्रकृते विशे बरोबर तपास करीने लखी लावो पछी ते साधुए बधाना अंगो विशे जिनवट थी तपास करीने लख्यूं के अमुक साधुमा ने अमुक हरी भक्तमा कोईकनी मानी प्रकृती, कोईकनी क्रोधी, कोईकनी लोभी, कोईकनी स्वार्थी, तो कोईकनी इर्षालू प्रकृती छे एम, बधानी विविद प्रकृती अंग विशे, विस्तार्थी लखी ने महराज पासे लाव्या महराजे तेमनु लखान जोईने पूछिऊं, साधु राम, आमा तमारा अंगनी वात लखी छे त्यारे साधुए कहिऊं, महराज, ए तो हुँ भुली गयो एटले महराजे तेमने ठपको आपयो के आ जिव पोते पोताना गुण दोष जोतो नथी अने बीजानाज गुण दोष जोया करवानी कुटेवने लिधे पोतानी जातमा सुधार लावी पोतानी प्रगती साधी शक्तो नथी माटे साधके बीजा केवा छे? शू करे छे? ए बधुँ आखो वखत जोवा करता पोते के वो छे? पोताने हजी शू करवानू बाकी छे? तेनी निरंतर तपास करता रही पोताना दोषो नेक्षतियो काढवा सतत प्रयतनशील रह्मू जोईये तोज आध्यात्मिक प्रगती संभवे मुद्दा नंबर बावेस हलवदना मंदिर मां एक वखत सद्गुरु महानुभावानंद स्वामी धुन करावता हता तैमने त्याना दिवाने आवी ने धम की आपी के धुन बंध नहीं करो तो काले सवारे आठ वागे तमारू आ मंदिर तोडावी नाखिश ए वखते स्वामी श्री द्वारा श्री जी महराज पोते बोल्याजे तमने आटलो बधु अहंकार ने द्वेश भावचे तो तमारूंज बधु नाश थै जशे पछी बीजे दिवसे ए दिवानना घर मा ककलाट थयो अने मोटो जगडो थयो तेमा ते द्वेशी दिवाननों सर्वनाश थै गयो माटे अहंकार बहुज खराब दोश छे तेमा पण कोई मुक्त पुरुष नो अहंकारे करीने द्रोह थै जाए तो जिवनों पण नाश थै जाए मुद्धा नंबर 23 मुक्त ज्यारे चांदलो करे त्यारे किटलाक बाळको माथूं आघूं लईले खुब रडे निधमाल करे छता तेमने पराणे मुक्त पासे चांदलो कराब वोजोईई जेम गुमडूं कापवूं होई त्यारे पकडी राखवा पडे तेम माथूं पकडी अने मुक्त पासे चांदलो करावी लेवो कारण के मुक्त ज्यारे चांदलो करे त्यारे तेमना दिव्य संकल्पथी चैतन्यनू परिवर्तन धवाथी महदाउंशे मोटा थैने सारा बने छे एम केटलाक जीवो अलवित्रा अवला होई छे तेनो स्वभाव बाढ़पण थीज जणाई आवे छे तो अमुक बाढ़को नम्र थै आनंद थी मोटा मुक्त पासे चांदलो करावे छे एम जीवोनी स्वभाव प्रकृती अलग-अलग होई छे छता मुक्तना दिव्य संकल्पथी तेमां परिवर्तन आवी शके छे मुद्दा नम्बर चौविस जीवने पोताना स्वभाव जीत्वा ते काम घणूज कठन छे परन्तु मुमुक्षु होई ते अतिशय पुरुष प्रयत्न करे अने पूर्ण मुक्तना जोग मा रही तेमनी अनुवृत्तीमा वर्तीने तेमनो जोग, समागम, सेवाय करीने तेमने राजी करे तो दोश तथा स्वभाव उपर जीत मेलवी शके गुरु वर्ये एक सन्यासीनी वाद करी ते वन्मा रहीने ध्यान, योग, तप आधिक साधन करया करतो पछी एक संत पासे ते आव्यो त्यारे संते पूछिऊं, कैम सन्यासी महराज केवी प्रगती साधी छे त्यारे सन्यासी ये कहिऊं, प्राणायाम, ध्यान, योग, वगेरे क्रियाओ थी मनमा शान्ती रहे छे पण, ब्रह्मानू सुख बरोबर आवतू नथी, अने तेनो दिव्य अनुभव थतो नथी संते कहिऊं, तमें जे योग वगेरे करियूं, ते बधुँ उपलकियूं, ने मिकेनिकल यांत्रिक रिते करियूं छे वनमा रहे, तो स्वभाव जीतायला लागे, पण, वस्तीमा रहे त्यारे, स्वभाव केटला जीताया छे अने केटला दोश स्वभाव जीतवाना बाकी छे, तैनी खबर पड़े तमें वस्तीमा रहो त्यारे, जो काम, क्रोध, मान, वगेरे दोशों न व्यापे, तो जानवूंजे, हवे पात्रता थाई छे पण, ते दोशों व्यापे, त्या सुधी पात्रता थाई न थी ज्या सुधी, काम, क्रोध, मान, आदी दोशों थी पर न थी थाया त्या सुधी, पात्रता केडववानों पुरुशार्थ सतत कर्या कर्वो जोई ये शुध्ध पात्र थवाय त्यारेज, ब्रह्म परब्रह्मनों यथार्थ सुख आवे माटे, तमे वनमा रहवानों छोड़ी, अने वस्तीमा रहो सन्यासी मुमुक्षु हतो, एटले संतनी वात मानी, अने वस्तीमा रहवा मांड़ेओ क्यारेक कोई अपमान करतूं, अने गालो देतूं, त्यारे शरुवात मा क्रोध खुब धतो सतत जागुरती पुर्वकना प्रयत नथी, धीमे धीमे, क्रोध, मान, लोब, आदी दोशो जीतावा मांड़ेओ बधा दोशो जीती लिधाबाद सन्यासी निर्मानी थईने संत पासे आवयो ते पात्र होवा थी संते कृपा करीने तेने ब्रह्मना दर्शन करावया पछी तेने ब्रह्मनू अखंड सुख मलवा लाग्यूं जे मुमुक्षू निवरुत्ती पकडीने खुणों पकडी बैसी जाए ते थी कई स्वभाव जीताई न जाए साधन दशामा होई त्यारे तद्धन निवरुत्ती मातो तमोगुण वृद्धी पामवानी पूरी शकेता रहे ली छे जीव नवरो पड़े त्यारे कांतो खोटा घाट संकल्प करे अथवा विशय भोग मा प्रवृत्त थाई कांतो सुई रहे अथवा न करवाना कार्यो करे माते सद प्रवृत्ती करता करता सतसंगी हरिभक्तो वच्चे रही प्रभूनू चिंत्वन ध्यान भजन कर्या करे तू बधा दोशो अनेस्वभाव जिताई जाए त्यार बाद पूर्ण पात्र थवाथी प्रभूनी तथा मुक्तनी कृपाथी साक्षात कार थै सिद्ध मुक्त दशा पामीने महा सुखियो थै जाए सबक्राव करे तू पूर्ण पामीने जाए